का इस विडियो में स्वागत है आज हम इस विडियो में समझातिय श्रेणी, होमोलोगिस सीरीज और काबन योगिकों का नाम करण नॉमेंकलेचर ओफ काबन कमपाउंज का अध्ययन करेंगे मान लीजिये कि हमने बहुत सारी पुस्तकों को उनके विशय के अनुसार अलग-अलग बांट लिया अर्थात हिंदी, अंग्रेजी, विज्यान, इत्यादी की सभी पुस्तकों को अलग-अलग रख दिया तो हर समू में क्या समानता हुई? जी हाँ, हर समू का विशय समान है आईए, इस पर चर्चा करते हैं जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है समजातिय अर्थात समान जाती वाले कार्बन यौगिक इसकी परिभाशा इस प्रकार लिख सकते हैं समान जाती वाले कार्बन यौगिकों का वो समूह जिनका सामान्य सूत्र एवं प्रकार्यात्मक समूह समान हो। अलकेन समझातिय श्रेणी इस प्रकार है मीथेन, इथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन, पेंटेन इत्यादी। एक यूनित से दूसरी यूनित पर जाने में CH2 यूनित का अंतर है। जैसे मीथेन से इथेन में CH2 यूनित का फर्क है। इथेन से प्रोपेन, प्रोपेन से ब्यूटेन, ब्यूटेन से पेंटेन में भी CH2 का अंतर है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस श्रेणी के किसी भी यूगिक को हम CnH2n प्लस 2 इस सूत्र द्वारा दर्शा सकते हैं। जैसे कि श्रेणी के सबसे पहले यूगिक मिथेन में N की संख्या एक होगी। अब यदि हम इस सूत्र में N की जगा एक लिखें तो मिथेन के आणुविक सूत्र CH4 पाएंगे। इस श्रेणी में सभी कारबन यूगिक एकल आबंद सिंगल बॉन्ड से जुड़े हैं। तथा इसलिए इनके नाम के आगे N जुड़ता है। जैसे मिथेन इथेन इत्यादी। इसका मतलब ये भी है कि एक यूनिट से दूसरी यूनिट के बीच 14 द्रव्यमान का अंतर है। क्योंकि CH2 का द्रव्यमान है 14। जैसे जैसे समझातिय श्रेणी में आगे बढ़ेंगे अनु का द्रव्यमान बढ़ेगा। यदि हाइड्रो काबन योगिक में कार्बन कार्बन द्वियाबंध हुए तो उस श्रेणी को अलकीन कहेंगे। अर्थात नाम के अंत में इन जुड़ जाएगा। उदारण के लिए इथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन, पेंटीन, इत्यादी। इस श्रेणी में भी एक यूनिट से दूसरी यूनिट पर जाने में CH2 यूनिट का अंतर है। और जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस श्रेणी के किसी भी यूगिक को हम CnH2n इस सूत्र द्वारा दर्शा सकते हैं। इसी प्रकार हाइड्रो काबन यूगिक में कार्बन कार्बन त्री आबंध ट्रिपल बॉन्ड हुए तो उस श्रेणी को अलकाईन कहेंगे। नाम के अंत में आईन लगेगा। और वही महत्वपूर्ण बात कि एक यूनिट से दूसरी यूनिट पर जाने में CH2 यूनिट का अंतर रहेगा। और इस कार्बन श्रेणी के किसी भी यूगिक को हम CnH2n-2 इस सूत्र द्वारा दर्शा सकते हैं। आईए, अब हम जानते हैं कि प्रकार्यात्मक समूह functional group किसे कहते हैं। जैसे OH, alcohol, CL, chlorine, BR, bromine, इत्यादी। ये प्रकार्यात्मक समूह यूगिकों को एक विशेश कुन धर्म प्रदान करता है। जब किसी हाइड्रोकाबन के अंदर एक हाइड्रोजन को कोई और समूह विस्थापित रिप्लेस कर देता है, तो उसे प्रकार्यात्मक समूह कहते हैं। उदाहरन के लिए alcohol, OH लेते हैं। यदि मीथेन हाइड्रोकाबन के एक हाइड्रोजन की जगा, OH आलकोहल समूह जुड़ेगा, तो नाम के आगे all जुड़कर नीथनौल बनेगा। ठीक इसी प्रकार पूरी समझातिय श्रेणी की रचना होती है, नीथनौल, इथनौल, प्रोपेनौल, ब्यूटनौल, पेंटनौल इत्यादी। आप अब तक समझ गए होंगे कि ये अलकोहल की समझातिय श्रेणी है, और यहां भी एक यूनिट से अगली यूनिट पर जाने के लिए CH2 जोड़ना है, और एक यूनिट के अगली यूनिट पर जाने में 14 द्रव्यमान की बदल होती है, और क्योंकि सभी में एक ही प्रकार प्रकार्यात्मक समूह OH जोड़ा है, इसलिए इन सभी के रसायनिक गुण धर्मों में भी समानता होती है, इसी प्रकार आप हाइड्रोकार्बन समूह में अलग-अलग प्रकार्यात्मक समूह लगाकर समझातिय श्रेणियों की रचना कर सकते हैं, अतह अब आप समझ गए ह होंगे कि योगिकों की ऐसी श्रिंखला जिसमें कार्बन श्रिंखला में स्थित हाइड्रो जन को एक ही प्रकार का प्रकार्यात्मक समूह प्रस्थापित करता है, उसे समझातिय श्रेणी कहते हैं, इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण सूत्र ये है कि एक युनिट से दूस समझातिय श्रेणी में आणविक द्रव्यमान बढ़ता है तो भौतिक गुण धर्मों में क्रम बधता दिखाई देती है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आणविक द्रव्यमान के बढ़ने के साथ गलनांक एवं क्वतनांक में व्रिद्धी होती है पूर्ण रूप से प्रकार्यात्मक समों के द्वारा सुनिष्टित किये जाने वाले रासायने गुण समझातिय श्रेणी में एक समान बने रहते हैं आशा है आप सबको समझातिय श्रेणी से संबंधित कोई दोविधा नहीं होगी आईए अब हम कार्बन योगिकों के नामकरण की विधी का आधियान करें कार्बन योगिकों की नाम पद्धति समझने से पहले एक नाम का उदाहरन देखेंगे जैसे श्री महेंद्र सिंग धोनी इस नाम में श्री को प्रीफिक्स अत्वा पूर्वलग्न कह सकते हैं महेंद्र फर्स नाम हुआ, सिंग मिडल नाम और धोनी सरनेम है ठीक इसी तरहा कार्बन योगिकों का नाम भी पांच हिस्सों में बटा है आईए जानते हैं कि वो पांच हिस्से कौन से हैं सबसे पहला हिस्सा होता है प्रात्मिक पूर्वलग्न फिर आता है त्वितिय पूर्वलग्न फिर आता है कार्बन श्रिंकला फिर आता है द्वितिय अनुलग्न जो नाम के पीछे जोड़ते हैं और फिर आता है प्रात्मिक अनुलग्न इस तरह हमारे कार्बन योगिक का नाम पांच हिस्सों में बटा हुआ है अब चर्चा करेंगे इस नामपदती के नियमों की परन्तु ये एक बार में आपको समझने में थोड़ी मुश्किल हो सकती है क्योंकि गणित की ही तरह इसमें आपको अभ्यास की आवशक्ता होगी उदाहरणों के माध्यम से इसकी चर्चा करने से ये आपको समझ आने लगेंगे और आप किसी भी योगिक का नामकरन करने में सक्षम हो जाएंगे आईए जानते हैं नाम पद्धती के बारे में जैसे केवल कार्बन और हाइडरोजन हैं तो उसे कहते हैं हाइडरो काबन अगर इसके अंदर हम किसी हाइडरोजन को हटा कर उसकी जगा फ्लोरीन लगा दें क्योंकि हाइडरोजन और फ्लोरीन दोनों कार्बन के साथ एक बंध बनाते हैं ठीक इसी प्रकार हाइडरोजिन की जगा क्लोरीन, ब्रोमीन या आयोडीन लगाया जा सकता है अब ये क्या है? ये हैं प्रतिस्थापी क्योंकि इन्होंने हाइडरोजिन को प्रतिस्थापित करके उसकी जगा ले ली है अंग्रीजी में इसे सब्स्टिटूशन कहते हैं अब तक हमने चार प्रतिस्थापियों की चर्चा की है आगे और भी प्रतिस्थापियों के बारे में जानेंगे यदि कार्बन योगेकों में फ्लोरीन दिखे तो क्या लिखना है? नाम से पहले लिखना है फ्लोरो और अगर क्लोरीन दिखे तो क्लोरो ब्रोमीन दिखे तो ब्रोमो लिखेंगे और यदि आयोडीन दिखे तो आयोडो लिखेंगे तो सबसे पहले कार्बनिक योगेक में क्या देखेंगे? देखेंगे फ्लोरीन, क्लोरीन, ड्रोमीन या आयोडीन हैं तो प्राथमिक पूर्वलगन लिखेंगे इसके बाद आप देखेंगे कार्बन में रिंग बन रही है क्या ये आप सरलता से देख सकते हैं अर्थात कार्बन की श्रिंखला सीधी है या रिंग बना रही है। यदि रिंग बनेगी तो आप साइकलो शब्द का प्रयोग करेंगे। फिर आप आएंगे मुख्य कार्बन श्रिंखला पर कि कितने कार्बन हैं। यदि एक कार्बन है तो लिखेंगे मेथ। यदि दो कार्बन है तो लिखेंगे एत। यदि तीन कार्बन है तो लिखेंगे प्रॉप। यदि चार कार्बन है तो लिखेंगे ब्यूट, यदि पांच कार्बन है तो लिखेंगे पैंट, यदि छे कार्बन है तो लिखेंगे हैक्स, यदि साथ कार्बन है तो लिखेंगे हैप्ट, यदि आठ कार्बन है तो लिखेंगे ओक्ट, यदि नौ कार्बन है तो लिखेंग नौन, यदि दस कार्बन है तो लिखेंगे डेक, यह सीक्विंस आपको अच्छी तरा याद होनी चाहिए, अब आप देखेंगे कि कार्बन कार्बन के बीच एकल आबन्द, सिंगल बॉंड है, या दुई आबन्द, डबल बॉंड है, या त्री आबन्द, क्रिपल बॉंड ह यदि एकल आबंध है तो ऐन लिखेंगे द्वी आबंध है तो इन लिखेंगे और यदि त्री आबंध है तो आईन लिखेंगे अब प्रात्मिक अनुलग्न में आते हैं क्रियात्मक समुह या प्रकार्यात्मक समुह इसकी कार्बन के नाम के सबसे अधिक महतों हैं जैसे किसी नाम में सरनेम की महत्ता होती है यदि प्रात्मिक में OH या हाइड्रॉक्सिल दिखे तो वो आलकोहॉल है इसके लिए आप लिखेंगे All CHO दिखे तो वो है Aldehyde इसके लिए आप लिखेंगे L CO-OH दिखे तो यह है Carboxylic Amal इसके लिए लिखेंगे Oik Amal CO दिखे तो यह है Ketone और इसके लिए लिखेंगे Awn ये वे जादुई सूत्र हैं जिन्हें आपने एक बार समझ लिया तो आप कार्बन के किसी भी योगिक का नाम लिख सकते हैं अगले विडियो में हम इनके उदाहरणों का अभ्यास करेंगे